प्रस्थानत्रयी क्या है, इसका अर्थ तथा कौन से ग्रंथ प्रस्थानत्रयी के अंतर्गत हैं और क्यों। इस वीडियो में प्रस्थानत्रयी से संबंधित इन प्रश्नों पर विस्तार से जानेंगे। प्रस्थानत्रयी सनातन धर्म का वह भाग है जो किसी सिद्धांत को सिद्ध करता है। यदि किसी सिद्धांत को प्रस्थानत्रयी द्वारा सिद्ध नहीं किया जा सकता तो वह सिद्धांत मान्य नहीं है। इसलिए प्रस्थानत्रयी द्वारा शंकराचार्य, निम्बार्काचार्य, रामानुजाचार्य, माधवाचार्य आदि बड़े-बड़े गुरुओं ने अपने मत को सिद्ध किया है। तो प्रस्थानत्रयी क्या है? प्रस्थानत्रयी यह शब्द प्रस्थान और त्रयी से मिलकर बना है, जिसका अर्थ है तीन प्रस्थान, त्रयी अर्थात तीन और प्रस्थान अर्थात जाना। सनातन धर्म में यह मत है कि यदि किसी को कोई सिद्धांत को सिद्ध करना हो तो उन्हें इन तीन प्रस्थान से जाना होगा। वह तीन प्रस्थान हैं श्रुति प्रस्थान, स्मृति प्रस्थान और न्याय प्रस्थान। इसलिए यदि किसी को कोई सिद्धांत को सिद्ध करना हो तो उन्हें तीन प्रस्थान से जाना होगा, अर्थात उन्हें इन तीन प्रस्थान से जाते हुए इनके प्रमाणों से सिद्धांत को सिद्ध करना होगा। ध्यान दें, कुछ लोग प्रस्थानत्रयी में त्रयी का अभिप्राय तो समझते हैं क्योंकि इसमें तीन ग्रंथ हैं, इसीलिए त्रयी कहा जाता है, किंतु वे प्रस्थान का अभिप्राय नहीं समझ पाते हैं। प्रस्थान करना यानी जाना, इसका अभिप्राय है कि इन तीन ग्रंथों में जाते हुए इनके प्रमाणों से सिद्धांत को प्रमाणित करना। दूसरे शब्दों में जैसे अंग्रेजी में कहा जाता है गो थ्रू द बुक्स, यानी इन पुस्तकों से जाओ, वैसे ही प्रस्थानत्रयी में प्रस्थान अर्थात इन प्रस्थानों से जाओ। जैसा कि आप जानते हैं, प्रस्थानत्रयी में तीन प्रस्थान हैं, श्रुति प्रस्थान, स्मृति प्रस्थान और न्याय प्रस्थान। हर प्रस्थान का एक ग्रंथ है। श्रुति प्रस्थान में उपनिषद हैं, स्मृति प्रस्थान में श्रीमद् भागवत गीता है और न्याय प्रस्थान में ब्रह्मसूत्र यानी वेदांत हैं। उपनिषदों को श्रुति प्रस्थान इसलिए कहते हैं क्योंकि उपनिषद वेद का अंश है और वेद को श्रुति कहा जाता है, इसीलिए उपनिषद को श्रुति कहा जाता है। पहले वेद लिपिबद्ध नहीं थे। भगवान से मनुष्यों तक वेद सुनते हुए गुरु शिष्य परंपरा अनुसार आए, इसीलिए वेद को श्रुति कहते हैं। इस विषय में विस्तार से आप वेद का ज्ञान मनुष्यों तक कैसे आया उस वीडियो में या उस लेख में आप पढ़ और देख सकते हैं। तो अब यह प्रश्न हो सकता है कि उपनिषदों के बजाय वेदों को श्रुति प्रस्थान में रखा जाना चाहिए क्योंकि वेद श्रुति है। इसका उत्तर यह है कि वेदों में बहुत से मंत्र हैं, उनमें से सबसे महत्वपूर्ण उपनिषदों में है। यह उपनिषद वेदों का अंश और सार है। ये ज्ञान और उपासना प्रधान है, इसलिए श्रुति प्रस्थान में उपनिषद को रखा गया।
प्रस्थानत्रयी में स्मृति प्रस्थान श्रीमद् भगवत गीता है। स्मृति शब्द का अर्थ है स्मरण या याद। रामायण, महाभारत, श्रीमद् भगवत गीता आदि स्मृति ग्रंथ हैं, क्योंकि कथाओं को, इतिहास को, किसी के बातों को स्मरण करना बहुत सहज है, बड़ा सरल है। स्मृति प्रस्थान में श्रीमद् भगवत गीता इसलिए है क्योंकि इसमें कुल 700 श्लोक हैं जो भलीभांति स्मरण किया जा सकता है, याद किया जा सकता है, तथा इसमें स्वयं भगवान श्री कृष्ण ही अर्जुन से कह रहे हैं और यह उपनिषदों का सार भी है। इसलिए स्मृति प्रस्थान में श्रीमद् भगवत गीता को रखा गया है। प्रस्थानत्रयी में न्याय प्रस्थान ब्रह्मसूत्र है। प्रमाणों के आधार पर किसी निर्णय पर पहुंचना न्याय कहलाता है। न्याय प्रस्थान में ब्रह्मसूत्र इसलिए है क्योंकि इसके रचयिता स्वयं वेदव्यास जी हैं, जिन्होंने वेदों को लिपिबद्ध किया और ब्रह्मसूत्र लिखा, जिसमें उन्होंने तर्क और प्रमाणों द्वारा उपनिषदों के सिद्धांत को सिद्ध किया। न्याय प्रस्थान की आवश्यकता प्रस्थानत्रयी में इसलिए है क्योंकि बिना तर्क और प्रमाण के किसी भी सिद्धांत को सही नहीं माना जा सकता। तर्क और प्रमाण सिद्धांत को पूर्ण रूप से न्याय देते हैं। ध्यान दें, प्रस्थानत्रयी में सनातन धर्म के विशेष ग्रंथ हैं, इसलिए भारतवर्ष में जब कोई गुरु अथवा आचार्य अपने मत का प्रतिपादन एवं उसकी प्रतिष्ठा करना चाहते थे तो उसके लिए सर्वप्रथम वह इन तीन पर भाष्य लिखते थे। निम्बार्काचार्य, शंकराचार्य, रामानुजाचार्य, माधवाचार्य आदि गुरुओं ने ऐसा करके ही अपने मत का प्रतिपादन किया। अस्तु, अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें। आपको वीडियो कैसा लगा या कोई सुझाव हो तो हमें कमेंट में अवश्य बताएं। और अगर आपने हमारे चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। पास में बेल आइकन बटन है, उसे भी दबाना ना भूलें, जिससे Vedic Aim के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सकें।